हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे कक्षा नौवीं की अर्धवार्षिक परीक्षा में यदि कुछ स्टूडेंट फेल हो जाते हैं तो ऐसी स्थिति में वार्षिक परीक्षा पर उसका क्या असर होगा। अर्धवार्षिक परीक्षा में यदि एक या दो विषय में या तीन विषय में फेल हो रहे हैं, उनके kam number आए हैं, तो क्या वार्षिक परीक्षा में वो पास हो जाएंगे या नहीं, आज इसी के बारे में हम बात करेंगे। क्योंकि अर्धवार्षिक परीक्षा आपकी इसी महीने हुई थी और आपका रिजल्ट मतलब आपको अंक भी पता चल गए होंगे अर्धवार्षिक परीक्षा में आपको कितने नंबर आए हैं, किस विषय में आप पास हो और किस विषय में फेल हो। तो शुरू करते हैं, इसी बारे में बात हम करेंगे। तो अर्धवार्षिक परीक्षा जो आपकी इसी महीने हुई थी, अर्धवार्षिक परीक्षा के वार्षिक परीक्षा में जो प्रभाव पड़ेगा वह यह है कि अर्धवार्षिक परीक्षा में से जो नंबर आपके प्राप्त होंगे उसका पाँच प्रतिशत वार्षिक परीक्षा में जुड़ेगा। ठीक है, अर्धवार्षिक परीक्षा का पाँच प्रतिशत जो अंक है, ठीक है, अर्धवार्षिक परीक्षा में जितने भी अंक प्राप्त होंगे उसके पाँच प्रतिशत अंक आपके वार्षिक परीक्षा में जुड़ते हैं। इसके साथ ही त्रैमासिक परीक्षा में जो अंक प्राप्त हुए हैं उसके भी पाँच प्रतिशत अंक आपकी वार्षिक परीक्षा में जोड़े जाते हैं। इस प्रकार से आपकी अर्धवार्षिक और त्रैमासिक एग्ज़ाम महत्वपूर्ण होती है। इनके अंक वार्षिक परीक्षा में जुड़ते हैं, जिससे कि आपको पास होना आसान हो जाता है, आपके परसेंट भी बढ़ते हैं और आपके अंक भी अच्छे आते हैं। लेकिन यदि ऐसा है कि आपके किसी विषय में, ठीक है, अर्धवार्षिक परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त नहीं हुए हैं या अर्धवार्षिक परीक्षा में आपके दो या तीन विषय में अच्छे अंक प्राप्त नहीं हो रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में भी आपको निराश होने की बात नहीं है, क्योंकि वार्षिक परीक्षा में जो अंक आपको प्राप्त होंगे उसी के आधार पर आप पास या फेल हो जाओगे। ठीक है, पास या फेल होने के लिए आपको वार्षिक परीक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि अर्धवार्षिक परीक्षा में नंबर कम आए हैं, किसी किसी विषय में kam number है, तो भी उन विषयों में आप और अच्छी तैयारी करके वार्षिक परीक्षा में अपने अंक बढ़ा लीजिए, जिससे कि वार्षिक परीक्षा में आप आसानी से पास हो जाओ। इसके साथ ही आपको पता होना चाहिए कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो पिचहत्तर अंक की होगी, पिचहत्तर अंक आपके थ्योरी का पेपर होगा और पच्चीस अंक जो है ये प्रोजेक्ट के मिलेंगे। ठीक है, प्रोजेक्ट की तैयारी आप कर ही रहे होंगे, प्रोजेक्ट की कॉपी तैयार कर रहे होंगे, तो पच्चीस अंक आपको प्रोजेक्ट के मिलेंगे, पिचहत्तर अंक का आपका पेपर होगा वार्षिक परीक्षा का भी। तो इन पिचहत्तर अंक में से आपको अधिक से अधिक अंक लाने की आवश्यकता है। पिचहत्तर में से पच्चीस अंक पे पास हो जाते हैं, लेकिन यदि आपके त्रैमासिक और अर्धवार्षिक परीक्षा में kam number है, ऐसी स्थिति में आप पच्चीस अंक से वार्षिक परीक्षा में पास नहीं होगे, क्योंकि वो अंक भी यहाँ जुड़ते हैं पाँच परसेंट पाँच परसेंट करके। तो यहाँ पर यदि केवल पच्चीस नंबर है, इसमें पास नहीं हो सकते, आपको और अधिक नंबर लाने की ज़रूरत होगी, लगभग तीस या पैंतीस नंबर। तो ये अंक लाकर आप वार्षिक परीक्षा में आसानी से पास हो जाओगे। इसके साथ ही प्रोजेक्ट कॉपी आपको अच्छे से लिखनी, जिससे कि आपको अच्छे नंबर प्राप्त हो। प्रोजेक्ट में कोई भी फेल नहीं होता है सामान्य तौर पर, यदि आपने प्रोजेक्ट लिखकर जमा करवा दिया है तो ऐसी स्थिति में आप फेल नहीं होते हो, क्योंकि आपको इसके अंक प्राप्त हो ही जाते हैं पास होने जितने आसानी से। तो इस प्रकार आपने देख लिया है कि अब आपके लिए यदि आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा में नंबर कम है तो ऐसी स्थिति में आपके लिए वार्षिक परीक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण है और वार्षिक परीक्षा में आपको अधिक से अधिक अंक लाने की आवश्यकता है। तो कक्षा नौवीं की वार्षिक परीक्षा की तैयारी अब चैनल पर शुरू हो गई है। वार्षिक परीक्षा के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों की तैयारी हम करेंगे। विज्ञान विषय की तैयारी हमने शुरू भी कर दी है। इसके साथ ही आप यह भी बता सकते हो कि आपको किस किस विषय में क्या-क्या तैयारी करनी है और क्या आपको किस किस विषय में क्या कठिनाई हो रही है, आप कमेंट करके पूछ सकते हो और बता भी सकते हो, जिससे कि हम उसी तरह के वीडियो अधिक बनाएंगे और आपको वार्षिक परीक्षा की संपूर्ण तैयारी इस चैनल पर होगी। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।